देखो तुम लोग को हम पढ़ा रहे थे, cyclotron शुरू किया था क्या? नहीं। रिवाइज हुआ चल रहा है कि नहीं चल रहा है बोलो? हाँ, रिवाइज नहीं चल रहा है, कैसे होगा बोलो? हाँ क्या देंगे? नोट में नहीं लिखा है क्या? देखो हाँ तो सुनो सुनो, लिखाए थे नोट, तुम शायद आया नहीं था, आया था। देखो बहुत सिंपल है नोट, हम बताते हैं। नोट में हम पढ़ा रहे थे, ये तो पढ़ा ही रहे थे कि जब कोई गतिशील धनावेशित कण क्यू समरूप चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत दिशा में गति करता है तो इस पर महत्तम बल लगता है F equal to Q B V. अरे बोला है ना। और इस महत्तम बल के कारण गतिशील धनावेशित कण का पथ क्या हो जाता है? वृत्ताकार। कण का पथ क्या हो जाता है? वृत्ताकार। नहीं पढ़ाए थे क्या? तो देखो हम सिंपली हम पिछला class समझा दिए थे बेहतरीन तरीका से। आज हम आगे बढ़ते हैं, गौर से सुनो। इसका मतलब क्या था बोलो? चुंबकीय क्षेत्र। इसका मतलब क्या था बोलो? चुंबकीय क्षेत्र। और कैसा चुंबकीय क्षेत्र? बोर्ड के तल के लंबवत। तुम लोग के लिए क्या होगा? कागज के तल के लंबवत। ऐसे जब कोई गतिशील धनावेशित कण क्यू इस दिशा में मान लो गति कर रहा है भी वेग से, अरे बोलो हाँ ना, तो चुंबकीय क्षेत्र बी की दिशा ऐसे है, बोलो गतिशील धनावेशित कण की दिशा ऐसे है, इन दोनों के बीच का एंगल कितना डिग्री? 90 डिग्री। अगर इन दोनों के बीच का कोण 90 डिग्री तो ये एक वृत्ताकार पथ पर गति करेगा, क्योंकि इस पर महत्तम बल लगेगा F equal to Q B V. इस महत्तम बल के कारण इस गतिशील धनावेशित कण का पथ क्या हो जाएगा? वृत्ताकार। और हमेशा इसके केंद्र की ओर एक बल लगता रहेगा, और कितना बल लगेगा भाई? F equal to Q B V. कितना बल लगेगा? F equal to Q B V. लगातार अंदर की ओर बल लगेगा F equal to Q B V. इस महत्तम बल के कारण इस गतिशील धनावेशित कण का पथ क्या हो जाता है? वृत्ताकार। लेकिन हम पढ़ाए थे कि जब भी कोई कण वृत्ताकार पथ पर गति करता है तो कहीं ना कहीं सर इस पर अभिकेंद्रीय बल लगता होगा। अरे बोलो हाँ या ना। तो यहां पर सिर्फ F equal to Q B भी बल है, इसके अलावा और कोई दूसरा बल देखने को नहीं मिले। तो जरूर यही वो बल है जो कितना के बराबर बल प्रदान कर रहा होगा, F equal to Q B V जो है M V square by R के बराबर बल दे रहा होगा, तभी ये वृत्ताकार पथ पर क्या करता है? गति। हाँ ठीक है। देखो तो हम बोले ब-, बताए थे कि इस गतिशील धनावेशित कण पर लगने वाला महत्तम बल F equal to Q B V किसके बराबर होगा? अभिकेंद्रीय बल M V square by R के बराबर होगा। तो यहां से नोट किया है, करवाए थे, फिर से नोट करके लिख लेना, हम एक दो लाइन और बढ़ा देते हैं, गौर से सुनना। अच्छा एक बात और समझाए थे कि जब कोई गतिशील धनावेशित कण क्यू समरूप चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत दिशा में गति करेगा तो इसका पथ क्या होगा? वृत्ताकार। लेकिन इसका वेग का मान बदलता नहीं है, इसकी क्या बदल जाती है? दिशा बदल जाती है। वेग का मान बदलता नहीं है। वेग के मान को क्या कहते हैं? चाल।
वेग के मान को क्या कहते हैं? चाल। तो इसका चाल बदलता नहीं है, इसका क्या बदलता है? दिशा। और दिशा बदलने के कारण इसका पथ क्या हो जाता है? वृत्ताकार। ये एक वृत्ताकार पथ पर क्या करता है? गति। तो F equal to Q B V, और क्यू बी वी किसके बराबर होगा जल्दी बताओ? M V square by R के बराबर होगा। आर क्या है? मान लो इस वृत्ताकार पथ की क्या है? त्रिज्या। अच्छा, यहां से भी से भी कैंसिल कर देंगे तो आ जाएगा क्यू बी, बुलाएगा ना, क्या आएगा बाबू? क्यू बी। और क्यू बी इसको आर इधर मल्टीप्लाई कर देंगे, आर यहाँ होगा एम और क्या हो जाएगा वी। यहाँ से भी निकालेंगे तो हो जाएगा बोलो क्यू बी आर बाई क्या होगा एम। ये क्या है? गतिशील धनावेशित कण का चाल, चाल है, वेग का मान है। किसका मान है बोलो? वेग। ये गतिशील धनावेशित कण के वेग का क्या है बोलो? मान है। B equal to Q B R by M. समझ में आ गया कि नहीं? अच्छा, और भी देखो गौर से सुनो, इसको ना ध्यान से सुनना, इसको हम लोग इक्वेशन फर्स्ट मानते हैं। इसको क्या मानेंगे? Equation first. यहां से हम और भी चीजें निकाल सकते हैं, गौर से सुनना। एक और फॉर्मूला जो इंपॉर्टेंट होता है, एग्जाम में पूछा भी था, ध्यान रखना। तो देखो हम तुम लोग को पढ़ाए थे कभी P इक्वल टू क्या होता है बोलो एम वी, याद है? P इक्वल टू क्या होता है? एम वी। फिर से नोट करके लिख लेना है ना, P इक्वल टू क्या होता है बोलो एम वी। अच्छा, इसी को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं, अगर गौर से देखो, क्या हम काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला जानते हैं? हाफ एम वी स्क्वायर, बोलो हाँ या ना? class इलेवन में पढ़ाए थे। तो E इक्वल टू होगा वन बाई टू, यहाँ होगा एम वी स्क्वायर, और ऊपर देखो यहाँ नीचे एम कर दिए, स्क्वायर कर देंगे, चलेगा, बोला है ना? तो इसके जगह क्या करेंगे, ये टू एम को इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो टू एम ई, बोलो हाँ या ना? और क्या हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा एम और वी का क्या हो जाएगा बोलो होल स्क्वायर। तो इसके जगह पी स्क्वायर लिख सकते हैं, तो टू एम ई और यहाँ क्या लिख देंगे बोलो पी स्क्वायर। तो फाइनली अगर गौर से देखो तो पी स्क्वायर इक्वल टू आया टू एम ई, और यहाँ पी के जगह इसको लिखेंगे root under two M E, बोलो हाँ या ना? ये तो लिख ही सकते हैं। अरे बोलो तो गौर से सुनना बाबू, यहां से, यहां से ना हम त्रिज्या भी निकाल सकते हैं, त्रिज्या का भी फॉर्मूला निकालने सिखाए थे इस समीकरण फर्स्ट से। तो समीकरण फर्स्ट से हम लोग त्रिज्या निकाल लेंगे, गौर से सुनना। समीकरण फ्रॉम फर्स्ट, फ्रॉम फर्स्ट से देखो, फ्रॉम फर्स्ट में क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। तो बोलेंगे सर क्यू बी आर किसके बराबर है, एम वी के बराबर है। अरे बोलो ना, तो यहाँ आर इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलो एम वी और बाई क्या हो जाएगा बोलो क्यू बी। अरे होगा ना, तो यहाँ से आर इक्वल टू देखो एम वी की जगह हम लोग पी लिख सकते हैं, पी बाई क्या हो जाएगा बोलो क्यू बी, और पी के जगह हम लोग क्या लिखेंगे आर इक्वल टू दिखाई दे रहा है रूट अंडर टू एम ई और बाई क्या होगा बोलो क्यू बी। ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है, मस्ट बी रिमेंबर, लिख लो, लिख लो यहां तक। ये भी फॉर्मूला याद रखना त्रिज्या का, है ना। हाँ बाबू लिखो, नोट करके लिख लो जल्दी। हाँ नोट करके लिखो, नोट करके, फिर हम क्वेश्चन भी कराएंगे अभी।
यहां से तो हम गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला पढ़ाए ही है, पढ़ाया ना, याद है ना, भूल गया? तो ये वाला लिखने का कोई जरूरत नहीं है, ये सब हम लिखा दिए हैं। ई इक्वल टू कितना होता है जल्दी बता तो, ई इक्वल टू होता है हाफ एम वी स्क्वायर, याद है ना? तो ई इक्वल टू लिखेंगे यहाँ वन बाई टू एम और वी स्क्वायर के जगह ये टर्म डाल सकते हैं, तो होगा बोलो Q square B square R square और क्या होगा बोलो टू एम, और सॉरी एम स्क्वायर बोलो होगा ना। तो यहां से एम से एम कैंसिल हो जाएगा तो ई इक्वल टू आ जाएगा बोलो वन बाई टू, अरे आएगा ना Q square B square R square by क्या होगा बोलो एम। तो ये चीज है, ये है गतिज ऊर्जा, गतिशील धनावेशित कण की गतिज ऊर्जा, और ये कांस्टेंट होता है, बताए थे कि नहीं बताए थे? क्यों कांस्टेंट होता है भाई? गतिज ऊर्जा कांस्टेंट इसलिए होता है क्योंकि वेग क्या होता है, वेग का मान है ना, वेग का, वेग का मान भी क्या होता है बोलो कांस्टेंट। अरे पढ़ाए ना कि जब कोई गतिशील धनावेशित कण क्यू समरूप चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत दिशा में गति करता है तो इस पर महत्तम बल लगेगा F equal to Q B B. इस महत्तम बल का मान बदलता नहीं है, लेकिन क्या बदलता है, दिशा। समझ में आ गया? और गतिज ऊर्जा वेग के मान पर निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है, वेग के मान पर। तो वेग का मान नहीं बदलता है तो गतिज ऊर्जा भी बदलेगा नहीं। अरे वेग के मान को चाल कहते हैं, the value of velocity is called speed, पढ़ा है ना, लिख लो।
हुआ यहां तक? एक सवाल करा दे, एक सवाल करा देते हैं, यहां से आया हुआ सवाल है ना, बहुत अच्छा सवाल है। देखो क्वेश्चन लिखो, लिखो एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन, एक प्रोटॉन लिखा, एक प्रोटॉन कॉमा करो, लिखो ड्यूट्रॉन, ड्यूट्रॉन, एक प्रोटॉन कॉमा करो ड्यूट्रॉन। अरे ड्यूट्रॉन नाम नहीं सुना है क्या? कोई ऐसा लड़का है तुम लोग। ड्यूट्रॉन लिखो, एक प्रोटॉन एक ड्यूट्रॉन, हाँ ड्यूट्रॉन लिखा ना, तथा एक अल्फा कण, तथा एक अल्फा कण चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में भी वेग से गति कर रहा है, भी वेग से गति कर रहा है। कितना वेग से गति कर रहा है भाई? भी वेग से गति कर रहा है। यदि इन तीनों की गति ऊर्जा समान है, यदि इन तीनों की गति ऊर्जा समान है, यदि इन तीनों की गति ऊर्जा क्या है? समान है, यदि इन तीनों की गतिज ऊर्जा समान है, लिखा, यदि इन तीनों की गतिज ऊर्जा समान है, यदि इन तीनों की गतिज ऊर्जा समान है, लिखा ना, यदि इन तीनों की गति ऊर्जा समान है तो इसके त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करें। तो इनके त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करें, तो इनके त्रिज्याओं का अनुपात ज्ञात करें, तो इनकी त्रिज्याओं का क्या निकाला है बोलो? अनुपात। चलो, है ना, क्या बोले बाबू बहुत से बता दो। एक प्रोटॉन, एक ड्यूट्रॉन और एक अल्फा कण चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत दिशा में भी वेग से गति कर रहा है, और जब भी कोई धनावेशित कण चुंबकीय क्षेत्र बी के लंबवत दिशा में गति करता है तो उस पर महत्तम बल लगता है F equal to Q B V, और इस महत्तम बल के कारण इसका वृत्त, इसका पथ क्या होता है? वृत्ताकार। तो वृत्ताकार होता है मतलब ये वृत्ताकार पथ पर गति करेगा, और अगर वृत्ताकार पथ पर गति कर रहा है तो उसकी त्रिज्याओं का क्या पूछा है बोलो? अनुपात पूछा है। लेकिन इसमें एक हिंट दिया हुआ है कि तीनों की गति ऊर्जा क्या है? समान है ना, तीनों की गति ऊर्जा क्या है? समान। तो अभी तुम लोग गतिज ऊर्जा के बारे में तो बताए ही बताएं कि नहीं, लेकिन उससे पहले आप लोग को पता होना चाहिए कि प्रोटॉन का मास कितना होता है, ड्यूट्रॉन का मास कितना होता है, अल्फा कण का मास कितना होता है। तो अल्फा कण के बारे में हम बता देंगे, गौर से सुनना अभी। तो सबसे पहले ये तीनों देखो हम सॉल्व करके दिखा दे रहे हैं, बहुत ईजी है, थोड़ा प्रैक्टिस कर लेना, ठीक है।
इंपॉर्टेंट भी है। तो सबसे पहले हम बोले एक प्रोटॉन, क्या बोले बाबू? प्रोटॉन। अरे प्रोटॉन बोले ना, उसके बाद क्या बोले? ड्यूट्रॉन। क्या बोले बोलो? ड्यूट्रॉन। उसके बाद क्या बोल रहे हैं बोलो? अल्फा पार्टिकल। क्या बोल रहे हैं? अल्फा पार्टिकल। ये तीन चीज है, समझ में आ गया ना। यहाँ पे मान लो कि हम इसका मास के बारे में बात करेंगे, किसका मास के बारे में बात करेंगे बोलो? प्रोटॉन का। और यहाँ बात करेंगे चार्ज के बारे में, किसके बारे में? चार्ज का। बहुत अच्छा, वेरी गुड। तो मान लो कि प्रोटॉन का मास अगर m है, ध्यान सुनना, प्रोटॉन का मास क्या है? M। तो ड्यूट्रॉन का मास 2m होता है, याद रखना। कितना होता है? 2m। 1H2 को हम लोग ड्यूट्रॉन बोलते हैं। 1H2 को क्या बोलते हैं बोलो? ड्यूट्रॉन। तो इसके पास एटॉमिक मास कितना होगा? दो गो होगा। अरे दो गो होगा ना, देखो यहां इसका मास दो होगा, याद रखना। इसका मास क्या होगा? दो, दो ही होगा ना, हाँ दो होगा। इसका मास कितना होगा? दो। बोले सर कैसे? देखो तो हाइड्रोजन का वन एच टू पड़ा है, मतलब कि हाइड्रोजन का न्यूक्लियस में अगर बात करें तो इसके पास Z equal to one, E equal to one, P equal to one. बोला हाँ या ना? P मतलब प्रोटॉन एक होगा अंदर में, और यहां से न्यूट्रॉन एक आएगा, मतलब अंदर में न्यूट्रॉन भी होगा। तो प्रो, तो न्यूक्लियस का, हाँ ये हाइड्रोजन नहीं है, हाइड्रोजन का आइसोटॉप से अच्छा से देखो, पढ़ा होगा तुम लोग केमिस्ट्री में, पढ़ा है क्या? हाँ तो हम पढ़ाएंगे, टेंशन मत लो, जब हम पढ़ाएंगे न्यूक्लियस चैप्टर पढ़ाएंगे ना, तब हम डिटेल से इसे पढ़ाएंगे, है ना, alpha particle, gamma ray, X ray, सब चीज बताएंगे, ठीक है। तो इसके अंदर होगा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होगा। तो नाभिक देखो, ये इसके नाभिक में क्या क्या है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। नाभिक में ही सारा द्रव्यमान केंद्रित होता है, रदरफोर्ड लॉ पढ़ा है कि नहीं? किसी परमाणु का सारा द्रव्यमान कहाँ रहता है? नाभिक में। तो यहाँ देखो प्रोटॉन का द्रव्यमान और एक वो क्या होगा? न्यूट्रॉन का द्रव्यमान। प्रोटॉन का द्रव्यमान और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग हम लोग समान मानते हैं, मानते हैं कि नहीं? लगभग में क्या मानते हैं? समान। तो मान लो प्रोटॉन का द्रव्यमान अगर m है तो न्यूट्रॉन का क्या होगा? 2m। उसके बाद बात करते हैं अल्फा पार्टिकल। किसका बात करेंगे? अल्फा। तो अल्फा पार्टिकल है क्या? तो हीलियम एटम के न्यूक्लियस को अल्फा पार्टिकल कहा जाता है, अभी पढ़ा देंगे। क्या बोले? हीलियम एटम के नाभिक को क्या कहा जाता है? अल्फा पार्टिकल। तो हीलियम एटम बोला है तो हीलियम का मतलब होता है टू और फोर होता है, बोला हाँ या ना? बोलो टू और क्या होता है? फोर। तो नाभिक को अल्फा पार्टिकल बोलेंगे, तो ये बाहर वाला मिटा देते हैं, सिर्फ नाभिक वाले लेते हैं, बोलो हाँ या ना? अरे बोलो, तो नाभिक में क्या क्या होगा? बोले सर दो गो प्रोटॉन होगा और दो गो क्या होगा? न्यूट्रॉन। तो बताओ गौर से सुनो, इसका मतलब है कि न्यूट्रॉन को लगभग लगभग हम लोग प्रोटॉन के क्या मानते हैं? बराबर। अरे बोलो, प्रोटॉन का द्रव्यमान और न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग क्या होता है? बोलो सेम, सेम ही मानते हैं, बोलो हाँ या ना? तो इसका मतलब यहाँ चार प्रोटॉन के बराबर होगा इसका द्रव्यमान, कितने प्रोटॉन के बराबर? तो प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना माने हैं? एम। अरे बोलो हाँ या ना? तो चार प्रोटॉन का द्रव्यमान क्या होगा? बोलो फोर एम। बोलो कोई दिक्कत है? अब बात करते हैं चार्ज का, किसका बात करेंगे? चार्ज। तो चार्ज बताओ, इसमें चार्ज कितना होगा? प्रोटॉन का चार्ज हम लोग एगो मानेंगे कि मान लो इसका चार्ज क्यू है, इसका चार्ज क्या है? क्यू। तो बोलो ड्यूट्रॉन का चार्ज कितना हो जाएगा? हम्म, ड्यूट्रॉन का चार्ज कितना होगा?
जल्दी बताओ। ड्यूट्रॉन का चार्ज कितना होगा, यहीं से देख के बताओ ना, कितना होगा? क्यू होगा। बहुत अच्छा, एक होगा, इलेक्ट्रॉन एक है, चार्ज एक मानेंगे। अच्छा, लेकिन अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होगा? टू क्यू, दो गो इलेक्ट्रॉन है तो टू क्यू चार्ज होगा। क्या समझ में आया? ध्यान रखना। तो मास इसका एम होगा, इसका टू एम, इसका फोर एम होगा, बोला हाँ या ना? जबकि चार्ज इसका क्यू होगा, इसका क्यू होगा, इसका क्या होगा? Two Q. अब एक क्लू दिया हुआ है कि तीनों का काइनेटिक एनर्जी क्या है? सेम है। तो काइनेटिक एनर्जी तीनों का सेम है, बोला हाँ या ना? तो बोलो काइनेटिक एनर्जी किसका? मान लो प्रोटॉन का काइनेटिक एनर्जी बराबर होगा किसके बराबर होगा? ड्यूट्रॉन के, और ये भी बराबर होगा किसके? बोलो अल्फा पार्टिकल। बोला है कि नहीं? इन तीनों का काइनेटिक एनर्जी क्या है? बोलो सेम है। अरे गतिज ऊर्जा समान है, अगर तीनों का गतिज ऊर्जा समान है तो तीनों का फॉर्मूला लगाएंगे गतिज ऊर्जा के लिए। तो बोलो गतिज ऊर्जा चुंबकीय क्षेत्र में गतिशील धनावेशित कण का गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला कितना होता है, याद है ना? क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर, और पहला वाला के लिए हम लोग आर वन मान लेते हैं, बोला है ना? तो यहाँ आर वन का क्या होगा? होल स्क्वायर, और बाई क्या होगा? टू एम। क्या होगा बोलो? टू एम। बोलो ड्यूट्रॉन के लिए बोलो, जल्दी बोलो सर, क्यू स्क्वायर बोला है ना, बी स्क्वायर, फिर क्या होगा? आर टू का होल स्क्वायर, और बाई क्या होगा? टू एम होगा कि फोर एम होगा? फोर एम होगा। क्या होगा यहाँ पे? फोर एम नहीं होगा, फोर एम बोलो होगा ना, क्योंकि वहां मास कितना है? टू एम। बहुत अच्छा, आगे देखो अल्फा पार्टिकल के लिए बोलो तो, बोलो जल्दी, अल्फा पार्टिकल के लिए क्या होगा? Q square B square, R three का whole square, Q square B square बोलो आर थ्री का होल स्क्वायर, और नीचे में कितना होगा? अच्छा एक मिनट, यहाँ क्यू स्क्वायर की जगह पुट करना पड़ेगा ना, तो टू हो जाएगा तो हो जाएगा फोर क्यू स्क्वायर, बोलो हाँ या ना? होगा फोर क्यू स्क्वायर, और नीचे में क्या होगा जल्दी बताओ? हाँ एट एम, कितना होगा बोलो? एट एम। अब जो जो कटेगा ना उसको प्यार से काट दो, <laughs> अरे समझ रहा ना? तो बोलेंगे ये लो क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर गया, क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर जाएगा, बोलो हाँ या ना? यहां भी क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर गया, यहां से चार दूना आठ, बोलो हाँ या ना? टू आएगा। यहां से देखो, यहां से टू, यहां से टू, यहां से टू, बोलो हाँ या ना? यहां से टू बचा, कितना बचा? यहां से एम गया, एम गया, एम गया, बोलो दिक्कत है?
सर वहाँ दो दो
क्या टू नहीं बचे?
टू बचेगा सर।
हाँ यहां टू नहीं बचेगा, सॉरी यहां पे टू नहीं बचे, अरे ठीक है ना, एट एम था, यहां पे कितना था बोलो? एट एम, तो यहां से कटा, यहां टू आया और ये टू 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 लुढ़क के टू गया, बोलो खत्म हो गया। अब बचा क्या क्या वो देखो, सिर्फ बचा यहाँ देखो आर वन का होल स्क्वायर बाई नीचे में वन, बोलो हाँ ना। उसके बाद बताओ बाबू आर टू का होल स्क्वायर बाई क्या बचा है? टू, अरे बोलो बराबर क्या बचा हुआ बोलो? आर थ्री का होल स्क्वायर बाई क्या बचा है? वन। खेल खत्म, इन तीनों का रेशियो। यहां से देखो क्या आर वन का वैल्यू, आर वन का स्क्वायर वन आया है, अरे बोलो हाँ या ना? तो यानी कि आर वन बराबर कितना हो जाएगा जल्दी बताओ, आर वन बराबर होगा रूट वन, बोलो हाँ या ना, इसका वैल्यू वन, अरे आया ना। चलो यहां भी बोलो आर टू भी सेम दिख रहा है, दिख रहा है कि नहीं? तो इसका भी वैल्यू वन आएगा, आएगा कि नहीं आएगा? अरे नहीं, नहीं होगा क्या? नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, आर टू का नहीं, आर टू का कितना होगा? यहाँ टू होगा, बोलो हाँ या ना? तो यहाँ आर टू का, अरे होगा ना, आर टू इक्वल टू क्या हो जाएगा बोलो? रूट टू। तो फाइनली इसका आंसर कितना आया? Root two. अच्छा आर थ्री कितना आ गया गौर से बताओ, आर थ्री का ऑल स्क्वायर वन है, तो यहाँ कितना हो जाएगा बोलो? हाँ, R three equal to root क्या हो जाएगा? वन, और इसका वैल्यू क्या हो जाएगा? वन। तो फाइनली हमको रेशियो पूछा इन तीनों का, तो R one ratio R two ratio R three, R one का वैल्यू वन है, मतलब one ratio root two ratio one, खेल खत्म। समझ में आ गया? उतारो, चलो जल्दी करो, अभी cyclotron आज पढ़ाई खत्म कर देंगे।
हम्म बोलो। ऊपर वाला। ये वाला दिक्कत हो गया। वाह, एक नंबर। कैसे चलेगा बोलो ऐसे में? इतना तकलीफ़ में आ जाता है तुम लोग, इतना प्यार से काटे हैं। चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, हम फिर से कर देते हैं, टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ प्रोटॉन के लिए हम त्रिज्या क्या माने हैं? आर वन, इसके लिए क्या माने हैं? आर टू, और इसके लिए क्या माने हैं? आर थ्री. चलो बताओ फटाफट, तो क्या होगा? क्यू स्क्वायर बी स्क्वायर और क्या होगा? आर वन का होल स्क्वायर, और बाई कितना होगा? टू एम, क्योंकि इसका मास क्या है? तो एम, तो टू एम होगा, बोलो है ना। आगे जो ये बराबर होगा किसका? बोलो Q square B square R two का होल स्क्वायर, और बाई क्या होगा? फोर एम, फोर एम होगा, टू है, तो यहाँ लिखेंगे टू और एम के जगह लिखना चाहिए टू एम, बोलो हाँ या ना, तो टू एम टू एम कितना हो जाएगा? बोलो फोर एम। फोर बराबर बोलो, बोलो Q square B square R three का होल स्क्वायर बाई कितना होगा? एक मिनट एक मिनट, यहाँ क्यू स्क्वायर है ना, तो क्यू स्क्वायर की जगह पुट करेंगे टू क्यू, तो होल स्क्वायर है तो कितना आ जाएगा बोलो? फोर क्यू स्क्वायर होगा ना, ठीक है। और यहाँ कितना हो जाएगा? एट एम हो जाएगा। अरे समझ रहा है ना। चलो देखो कि क्या क्या पहले वो लोग यहाँ देखो Q square B square cancel, Q square B square cancel, Q square B square cancel, बोलो हाँ ये ना, तीनों तो बराबर है। देखो और देखो यहां देखो एम गया एम गया एम गया, खत्म। यहां चार दूना आठ बोलोगे ना, यहां दो, यहां दो से कटेंगे दो, और यहां दो खत्म। कौन वाला? ये वाला दोनों कैसे कटेगा? अरे भाई ये तीनों बराबर है ना, और यहां टू आया था ना, बचा कितना? टू। इसको इसको काट सकते हैं, तीनों एक साथ काटना है ना, बराबर है तीनों, समझा कि नहीं? चलो तीनों एक साथ काटना है ना।
हो गया, चलो लिखो नेक्स्ट सवाल लिखो, लिखो क्वेश्चन लिखो, लिखो अल्फा कण क्या है, लिखो अल्फा कण क्या है, लिखो अल्फा कण क्या है, क्या लिखा, अल्फा कण क्या है, हम्म। लिखो इसके आवेश तथा द्रव्यमान का मान ज्ञात करें। दो नंबर में पूछा था एक बार, ध्यान रखना। लिखो अल्फा कण क्या है, लिखा कि नहीं? हाँ, आवेश तथा द्रव्यमान का मान ज्ञात करें। अल्फा कण क्या है, इसके आवेश तथा द्रव्यमान का मान ज्ञात करें। अल्फा कण क्या है, इसके आवेश तथा द्रव्यमान का मान ज्ञात करें। लिखा, अल्फा कण क्या है, इसके आवेश तथा द्रव्यमान का मान ज्ञात। अल्फा कण है ना, क्या होता है अल्फा कण? देखो अल्फा पार्टिकल, अल्फा पार्टिकल क्या होता है अल्फा पार्टिकल लिखो। अभी पता है हीलियम तत्व के नाभिक को, किसके तत्व को लिखो, हीलियम तत्व के नाभिक को अल्फा पार्टिकल कहा जाता है। लिखो हीलियम तत्व के पार्टिकल, सॉरी तुम लोग के डिस्टर्ब कर देता है तुम लोग। लिखो हीलियम तत्व के नाभिक को, हाँ तो क्या बोले हम, तत्व ही बोले ना, गजब कर रहा है। लिखो हीलियम तत्व के नाभिक को अल्फा पार्टिकल कहा जाता है या फिर अल्फा कण कहा जाता है। अल्फा लिखा कि नहीं, हीलियम तत्व के नाभिक को अल्फा कण कहा जाता है। लिखा, हीलियम तत्व के नाभिक को क्या कहते हैं, अल्फा। तो हीलियम बनाओ ना, दिक्कत क्या, लो हम लिख रहे हैं हीलियम, एच ई होता है, बोलो हाँ या ना, पढ़ाओ केमिस्ट्री में टू और क्या होता है बोलो फोर। फटाफट बोलो तो चार्ज कितना, वन, अरे इलेक्ट्रॉन का गो ए गो, अरे बोलो atomic number, sorry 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 sorry, हाँ एटॉमिक नंबर कितना बोलो दो, तो इलेक्ट्रॉन का गो दो गो, प्रोटॉन भी का गो दो गो, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? न्यूट्रॉन का फॉर्मूला पढ़ा होगा ए माइनस पी, तो ए माइनस पी मतलब फोर माइनस टू यानी कि टू न्यूट्रॉन, कितना न्यूट्रॉन टू, तो दो गो न्यूट्रॉन है, एटॉमिक नंबर दो है, इसका डायग्राम बना सकते हैं हम लोग, ये रहा बनाना एग्जाम में है ना। तो इसका हीलियम तत्व के नाभिक को क्या कहते हैं बोलो अल्फा पार्टिकल, तो ये है इसका नाभिक, बोलो हाँ या ना, नाभिक। तो हीलियम तत्व के नाभिक को ही क्या कहा जाता है बोलो अल्फा पार्टिकल। समझ में आ गया कि नहीं? इसको हम लोग क्या बोलेंगे अल्फा पार्टिकल, इसकी को बोलेंगे अल्फा पार्टिकल, समझ रहा है कि नहीं? तो इसके नाभिक में क्या क्या होगा बताओ? नाभिक में दो गो प्रोटॉन होगा, और प्लस दो को क्या होगा बोलो? न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन पर कोई चार्ज होता है? प्रोटॉन पर कौन सा चार्ज होता है? प्लस चार्ज, यानी कि अल्फा पार्टिकल एक पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है। कैसा पार्टिकल है? पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल है। कैसा पार्टिकल है? पॉजिटिव चार्ज पार्टिकल। अरे धन आवेशित कण है। कैसा कण है बोलो? तो पूछेगा कि अल्फा पार्टिकल धन, अल्फा कण के पास धन आवेश होता है कि ऋण आवेश? धन आवेश। अल्फा पार्टिकल में क्या होता है? धन। अब हम लोग देखेंगे अल्फा पार्टिकल का चार्ज। क्या देखेंगे बोलो? अल्फा पार्टिकल का चार्ज लिख दें, यानी कि अल्फा कण का आवेश। किसका आवेश बोलो? अल्फा कण का। अरे बोलो रे बबुआ, अल्फा कण का क्या होगा बोलो? आवेश। कितना होगा अल्फा कण का आवेश बताओ? दो प्रोटॉन के बराबर। अरे न्यूट्रॉन पर कोई आवेश होता तो दो प्रोटॉन के आवेश के बराबर, बोलो हाँ या ना? दो प्रोटॉन के आवेश के बराबर अल्फा कण का आवेश होगा। कितना प्रोटॉन के बराबर? दो। तो दो प्रोटॉन के बराबर होगा तो दो प्रोटॉन का आवेश बोलो, बोले सर टू, बोलो हाँ या ना? और प्रोटॉन का वैल्यू 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb. तो सॉल्व करेंगे तो आएगा 3.2 point two into ten to the power minus nineteen coulomb. और कौन सा चार्ज होगा? धन, पॉजिटिव चार्ज। तो ये हो गया अल्फा कण का आवेश का मान। अल्फा कण का आवेश का मान कितना होगा? 3.2 point two into ten to the power minus nineteen coulomb. उतारो
सर सब में पॉजिटिव चार्ज ही होगा।
ना सर, बोलो सब में मतलब
और भी जितना रहता है उसमें।
और क्या क्या बोलो,
जैसे आप अल्फा का लिखा है और भी रहेगा ना।
और क्या?
और नहीं है।
बीटा बताएँगे जब बीटा पढ़ाएँगे तो बीटा इलेक्ट्रॉन को कहा जाता है, आगे पढ़ाएँगे है ना, जब बीटा पढ़ाएँगे तो बता देंगे। अभी बीटा नहीं पढ़ना, अभी अल्फा पढ़ना है, अल्फा पढ़ो है ना। गामा भी, गामा एक रे होता है, कण नहीं होता है, पढ़ाएँगे आगे है ना। गामा बोल दो ना, गामा कण नहीं होता है, गामा रे होता है, लाइट है, है ना, पढ़ाएँगे हम गामा कण के बारे में, ठीक है ना। जब न्यूक्लियस चैप्टर पढ़ाएँगे तो अल्फा बीटा गामा तीनों एक साथ पढ़ाएँगे बढ़िया से, ठीक है ना। अल्फा अभी पढ़ा देते, अभी जरूरत है थोड़ा सा इसलिए, है ना, अभी क्वेश्चन भी तो कराए थे, समझ में आ गया अल्फा पार्टिकल क्या होता है। तो हीलियम तत्व के नाभिक को क्या कहा जाता है बोलो? अल्फा कण कहा जाता है। अल्फा कण का आवेश कितना होता है वो बता दिए, 3.2 point two into ten to the power minus nine. और कौन सा चार्ज होगा? पॉजिटिव चार्ज। कौन सा चार्ज होगा? पॉजिटिव। अब आते हैं हम लोग इसका द्रव्यमान, अल्फा कण का द्रव्यमान। तो लिखो अल्फा कण का द्रव्यमान, अल्फा कण का द्रव्यमान, अल्फा कण का क्या लिखेंगे बोलो? द्रव्यमान। क्या होता है अल्फा कण का द्रव्यमान बोलो? अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है बबुआ, अल्फा कण का जो द्रव्यमान होता है, क्या चार प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर होगा बोलो हाँ या ना? क्योंकि देखो न्यूट्रॉन का द्रव्यमान लगभग हम लोग प्रोटॉन के ही द्रव्यमान का क्या मानते हैं बोलो? बराबर मानते हैं ना? अरे बोलो तो बोलो यहां से हो जाएगा यानी कि चार प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर, बोलो हाँ या ना? किसके द्रव्यमान के बराबर? चार प्रोटॉन के द्रव्यमान के क्या होता है बोलो? बराबर होता है। यहां से निकाल लो चार प्रोटॉन का द्रव्यमान तो फोर, और प्रोटॉन का द्रव्यमान कितना होता है याद है ना? हाँ, one point six seven into ten to the power minus twenty seven K G. तो यहां से मल्टीप्लाई कर दो, सात चौके अट्ठाईस का आठ, हाथ में दो, छह चौका चौबीस और दो, छब्बीस का छह, हाथ में रख दो, चार रकम चार और दो छह, सिक्स पॉइंट सिक्स एट और into ten to the power minus twenty seven K G. कोई दिक्कत है? तो इसका द्रव्यमान आ गया, ठीक है, याद रखना। इसका मतलब समझ में आ गया कि अल्फा पार्टिकल एक भारी कण है। कैसा कण है? भारी है कि नहीं है? अल्फा पार्टिकल क्या है बोलो? भारी। दिख रहा है चार प्रोटॉन के द्रव्यमान के बराबर एक अल्फा पार्टिकल होता है, मतलब चार को प्रोटॉन मिलेगा तब जाके क्या बनेगा? Alpha particle. समझ में आया कि नहीं आया? तो अल्फा पार्टिकल काफी क्या है बोलो? भारी कण है। कैसा कण है बोलो? भारी कण। नोट करके लिख लो एक लाइन, लिखो अल्फा, हाँ अरे इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की तुलना में तो भारी है ना, तो भारी का मतलब क्या? दस के जी। गजब कर रहा है तुम लोग, पढ़ाए छोटा छोटा पार्टिकल है ये सब। लिखो लिखो अल्फा पार्टिकल एक भारी कण है। अल्फा पार्टिकल एक क्या है बोलो? भारी कण। अल्फा पार्टिकल कैसा कण है? भारी कण। बोलो कोई दिक्कत है? क्वेश्चन लिखो नेक्स्ट, लिखो cyclotron क्या है। अब cyclotron पढ़ना है, लिखो cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। cyclotron क्या है, cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें।
cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का वर्णन करें। अब हम लोग cyclotron पढ़ेंगे, ये पांच नंबर में आता है, ध्यान रखना। कितना नंबर में आएगा? पांच नंबर। चलो इसको देखते हैं, तगड़ा से समझते हैं, लिख लो, समझा देते हैं, लिखो तो फटाफट बाबू। पहले क्वेश्चन समझ में आ गया ना? cyclotron क्या है, इसके बनावट एवं क्रियाविधि का क्या करना है बोलो, वर्णन। वर्णन मतलब एक्सप्लेन करना है क्या होता है cyclotron. तो सबसे पहले सुनो कि cyclotron एक यंत्र है। cyclotron क्या है? क्या है? तो cyclotron एक यंत्र है जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को, किसको? भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को बढ़ाया जाता है। समझ में आएगी? तो cyclotron एक यंत्र है जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर, क्या कर, त्वरित कर उसकी ऊर्जा को बढ़ाया जाता है। लिख लो, लिखो, cyclotron एक यंत्र है, cyclotron एक यंत्र है, cyclotron एक यंत्र है, लिखा, cyclotron एक यंत्र है जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को, जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर, भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर, भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को, उसकी ऊर्जा को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को बढ़ाया जाता है, उसकी ऊर्जा को बढ़ाया जाता है। क्लियर है? मेरे साथ बोलेगा तो याद हो जाएगा, फटाफट बोलो। cyclotron क्या है? cyclotron एक यंत्र है जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को काफी बढ़ाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए लिखो, एग्जाम्पल में कौन किसको किसको त्वरित करेंगे? भारी धनावेशित कणों को त्वरित करना है। जैसे एग्जाम, हाँ अल्फा पार्टिकल, एक तो एग्जाम्पल हो गया अल्फा पार्टिकल, समझ में आ गया कि नहीं? अल्फा पार्टिकल। दूसरा लिखो प्रोटॉन को भी त्वरित कर सकते हैं, और किसको कर सकते हैं भाई? प्रोटॉन हो गया, ड्यूट्रॉन को भी त्वरित कर सकते हैं, ये भी भारी है, ड्यूट्रॉन को भी क्या कर सकते हैं बोलो? त्वरित कर सकते हैं। समझ में आया? समझाना? अच्छा अच्छा बोलो, क्या इलेक्ट्रॉन को त्वरित कर सकते हैं? नहीं, इलेक्ट्रॉन पर ऋणात्मक चार्ज होता है पहला, और दूसरा ये भारी भी होता नहीं है, प्रोटॉन की तुलना में दस हजार गुना हल्का होता है। कितना हल्का होता है? दस हजार गुना हल्का होता है, इसलिए इसको त्वरित नहीं कर सकते, ठीक है ना। अभी आगे लिखा देंगे जब लिमिटेशन पढ़ाएंगे तब, ठीक है। तो तीन चीज याद रहेगा, याद रहे। तो cyclotron में किसको किसको त्वरित कर सकते हैं बोलो? अल्फा पार्टिकल को, प्रोटॉन को और ड्यूट्रॉन को। भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को काफी बढ़ाया जा सकता है। लिखो बनावट, लिख के डैश दो, बनावट लिख के दे दो, फिर समझा देते हैं। देखो इसमें क्या कहता है कि धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है। तो मान लो एक बेलन है, बेलन ही है कि नहीं है, बेलन मतलब सिलेंडर, तो ये सिलेंडर है, इसको क्या करता है, इस सिलेंडर को दिख रहा है यहाँ गोल, अगर यहाँ बीच में काट देंगे तो कैसा दिखेंगे, ये उल्टा डी जैसा दिखेगा और इधर से सीधा डी जैसा दिखेगा, अरे दिखेगा कि नहीं। तो एक क्या किया जाता है, एक धातु का बना एक बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है और डी जैसा दिख रहा है तो इसे डीज कहते हैं। क्या कहते हैं बोलो, डीज। तो दो को बट जाएगा तो बोलेंगे एक को बोलेंगे डीज वन, एक को क्या बोलेंगे डीज टू। समझ में आया क्या बोले, अरे समझा। इसके क्या करेंगे, धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में काट दिया जाता है जिन्हें डीज कहते हैं, डीज वन तथा डीज टू। समझ में आया ना। तो इसको काटेंगे तो कैसा दिखेगा, बीच में अगर काटेंगे तो इधर दिखाएगा आधा डी दिखाएगा, अरे डी मतलब इधर सीधा डी और इधर से क्या दिखेगा उल्टा डी, तो ये डी जैसा दिखेगा ना, बहुत अच्छा। तो इसे डीज कहते हैं। क्या कहते हैं बोलो, डीज। तो धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में काट दिया जाता है जिसे डीज कहते हैं। क्या कहते हैं बोलो, डीज वन तथा डीज टू कहते हैं। रुको रुको लिखना नहीं, देखो एक धातु के बेलन को अगर दो बराबर भागों में काटेंगे तो कुछ ऐसा ही दिखेगा, बोलो है ना, और इसके बीच में थोड़ा सा गैप हो जाएगा, गैप होगा कि नहीं होगा। तो धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में काट दिया जाता है जिसे क्या कहा जाता है बोलो, डीज। मतलब इसको बोलेंगे मान लो डीज वन बोलेंगे, क्या बोलेंगे बोलो, डीज वन, और इसको क्या बोलेंगे डीज टू। क्या बोले समझ में आया। धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में काट दिया जाता है, इन्हें डीज वन तथा डीज टू कहते हैं। इन डीज वन तथा डीज टू को एक दूसरे यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है जिस यंत्र का नाम है high frequency oscillation. High frequency oscillation बोले या ऑसिलेटर बोले, क्या बोलेंगे बोलो, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के द्वारा क्या कर दिया जाता है, जोड़ दिया जाता है। समझ में आया। इसका काम क्या है भाई, इसका काम है ये इसकी ध्रुवता को बदलते रहता है। ध्रुवता का मतलब, ध्रुवता का मतलब होता है मान लो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है, कौन सा चार्ज है, पॉजिटिव, और इधर है नेगेटिव चार्ज, यहाँ पे कौन सा चार्ज है बोलो, नेगेटिव चार्ज, इधर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव। तो पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज बीच में कौन सा फील्ड होगा, इलेक्ट्रिक फील्ड। कौन सा फील्ड होगा, अरे पढ़ाए थे ना कि विद्युत बल रेखाएं हमेशा धनावेश से निकलती है और ऋण आवेश में जाकर समाप्त हो जाती। विद्युत बल रेखाएं जितनी पास पास विद्युत क्षेत्र उतना ही ज्यादा शक्तिशाली। तो ये पॉजिटिव चार्ज और ये क्या है बोलो, नेगेटिव। ये ये यंत्र इसको पॉजिटिव चार्ज और नेगेटिव चार्ज प्रोवाइड करता है, मतलब इसके बीच में एक विद्युत क्षेत्र पैदा करता है। क्या पैदा करता है? तो हाई फ्रीक्वेंसी ऑक्सीलेटर का काम है, ऑक्सीलेटर समझ में आ रहा है कि नहीं? काम है कि इसकी, इसको ध्रुवता पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, अरे धन को क्या बोलेंगे ध्रुव, ऋण को भी क्या बोलेंगे ध्रुव, तो ध्रुवता क्या बोलेंगे बोलो, ध्रुवता। तो इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता है, जुम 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 जुम, समझ में आ रहा है कि नहीं? अरे बात समझ में आ गया। फटाफट लगभग एक सेकंड में लगभग हजारों बार इसकी ध्रुवता को क्या करता है, बदलता है। कितना से कितना बार, एक सेकंड में हजार। अब समझो हजारों बार करेगा मतलब बोलो हाँ या ना? इधर प्लस इधर माइनस प्लस, अरे समझ में आ रहा कि नहीं? फटाफट फटाफट कौन चेंज करता है? हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर। क्या बोले, समझ में आया? इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिन्हें डिज वन तथा डिज टू कहते हैं। डिज वन तथा डिज टू को एक शक्ति, एक हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के यंत्र द्वारा क्या कर दिया जाता है? जोड़ दिया जाता है। समझ में आया क्या बोले? हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के यंत्र द्वारा क्या कर दिया जाता है? जोड़ दिया जाता है। और इसके लंबवत दिशा में, इसके एक शक्तिशाली तरीके, इसके लंबवत दिशा में लिखा ना, इसके लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र बी आरोपित कर दिया था। अब बोलो इस क्रॉस का मतलब पढ़ाए थे, क्रॉस का मतलब चुंबकीय क्षेत्र ऐसे, बोलो हाँ या ना? क्रॉस का मतलब चुंबकीय क्षेत्र ऐसे ऐसे, <laughs> समझ रहा है कि नहीं? क्रॉस का मतलब चुंबकीय क्षेत्र ऐसे, ऐसे मतलब बोर्ड के तल के लंबवत। बहुत अच्छा, वेरी गुड। एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र है, समझ जाएगा ना हम कितना क्रॉस दे, समझ जाएगा ना? तुम लोग पूरा भर देगा, चारों तरफ भर सकता है ना? लो सामने सामने दे देना ताकि पता चले स्ट्रॉन्ग magnetic field है ना। तो दोनों डीजो के लंबवत दिशा में क्या लगाया गया? एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र लगाया गया है। बस हो गया, इतना ही लिखना है। क्लियर है? बनावट लिख के डैश दो, बाद में ये छापेगा, पर लिख लो। लिखो, बनावट लिखा, बनावट लिख के डैश दिया ना, लिखो। इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है। इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसे डिज वन तथा डिज टू कहते हैं, जिसे डिज वन तथा डिज टू कहते हैं। इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसे डिज वन तथा डिज टू कहते हैं। लिखा, इसमें धातु के एक बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसे डिज वन तथा डिज टू कहते हैं। लिखा, जिसे क्या कहते हैं बोलो? डिज वन तथा डिज टू। मेरे साथ बोलेंगे ना बबुआ याद हो जाए, गारंटी देते हैं। इसको बोलते हैं हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, ऑसिलेटर, हाँ, हम्म, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, याद रखना। लिखा ना, हाई फ्रीक्वेंसी क्या होता है बोलो? ऑसिलेटर, समझा ना? हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, इसको बोलते हैं उच्च आवृत्ति दोलित्र। समझ में आ रहा है? छोड़ो ना इतना हिंदी। हाई फ्रीक्वेंसी एच ओ आप लिख देगा, समझ में आ गया ना? उतना थोड़े तुम लोग को जानना है। तो फिर लिख लिया कि नहीं? हाँ, लिखा। इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया, जिन्हें क्या कहते हैं? डिज वन तथा डिज टू कहते हैं। लिखो, इन दोनों डीजो को, इन दोनों डीजो को, इन दोनों डीजो को लिखा, इन दोनों डीजो को एक H O F, H O F समझ रहा है ना, लिख लेना ब्रैकेट में, हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर, उच्च आवृत्ति वाला दोलित्र है। एच एफ ओ लिखो, एच एफ ओ लिखो ना सीधे, लिखा पिक्चर में लिख देना, ये हो जाएगा, है ना, नहीं तो लिख लो एच एफ ओ लिखा कि नहीं, यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है, यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है। एच ओ एफ लिखा ना, सॉरी एच ओ बोल रहे हैं, क्या है, एच एफ ओ, समझ गया है ना, एच एफ ओ यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है, जो इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता है, जो इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता है। ध्रुवता, ध्रुवता मतलब धनावेश और ऋणावेश, है ना, इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता है। लिख लिया बाबुआ, इसकी ध्रुवता को लगातार क्या करते रहता है, बदलते रहता है, इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता है। बोलो हो गया? फिर से बोल रहे, गौर से सुनना। इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसे क्या कहते हैं, डीज वन तथा डीज टू कहते हैं। समझ में आ गया ना, जिसे डीज वन तथा क्या कहते हैं, डीज टू। इन दोनों डीजो को एक हाई हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है, जो इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहते, एक सेकंड में लगभग हजारों बार। समझा गया, समझ गया ना, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, इसके लंबवत, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र बी आरोपित कर दिया जाता है। बस हो गया। देखो लिखो, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में, लिखो, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में, लिखा, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में, लिखा, दोनों डीजो के एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र, दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली, बोलो जल्दी, चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिया जाता है। दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिया जाता है। दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिया जाता है। दोनों डीजो के लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र बी, बी लिखा ना, बी छोड़ना नहीं, चुंबकीय क्षेत्र बी आरोपित कर दिया जाता है। समझ में आ गया? बोलो cyclotron क्या है, जोर से बोलो। cyclotron एक ऐसा यंत्र है जिसकी सहायता से भारी धनावेशित कणों को त्वरित कर उसकी ऊर्जा को काफी बढ़ाया जा सकता है, जैसे अल्फा कण, प्रोटॉन, ड्यूट्रॉन। समझ में आ गया? बनावट में क्या लिखेंगे, इसमें एक धातु के बेलन को दो बराबर भागों में बांट दिया जाता है, जिसे क्या कहते हैं, डीज वन तथा डीज टू। इन दोनों डीजो को एक हाई फ्रीक्वेंसी ऑसिलेटर के यंत्र द्वारा जोड़ दिया जाता है, जो इसकी ध्रुवता को लगातार बदलते रहता, लगभग एक सेकंड में हजारों बार। बोलो हाँ या ना। और इसके लंबवत दिशा में एक शक्तिशाली चुंबकीय क्षेत्र बी आरोपित कर दिया जाता है। बहुत सरल है कि नहीं है? एकदम सरल है। बोलो हाँ या ना। अब आते हैं सिद्धांत। क्या आएंगे बोलो? सिद्धांत। किसका सिद्धांत क्या लिखो, सिद्धांत लिख के डैश दो।
लिखो ना, आज कंप्लीट नहीं हो पाएगा, कल समझा के कंप्लीट कर देंगे नेक्स्ट class. हाँ लिखो सिद्धांत तो खाली लिखा देते हैं, सिद्धांत लिखा। देखो इसमें क्या होगा ना, इसमें जिस धनावेशित कण को त्वरित करना रहेगा ये गोल गोल घूमेगा। बात समझ में आ गई कि नहीं? गोल गोल क्या करेगा वो लोग, घूमेगा। वो हम नेक्स्ट class समझा देंगे कैसे, ठीक है ना। क्या करे, गोल गोल घूमेगा। तो कहता है कि धनावेशित कण का आवर्तकाल, एक चक्कर पूरा करने में लगे समय को क्या कहते हैं, आवर्तकाल। तो कहता है धनावेशित कण का जो आवर्तकाल है, धनावेशित कण का क्या है, इसके वेग और त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता। समझ में आ गया, इसका वेग और त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता। बस यही है सिद्धांत, इसी को साबित करके दिखाना है। लिख लो, लिखो cyclotron में त्वरित धनावेशित कण का आवर्तकाल, लिखो cyclotron में त्वरित धनावेशित कण का आवर्तकाल, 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 cyclotron में त्वरित लिखा धनावेशित कण का आवर्तकाल है ना, धनावेशित कण के वेग और त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता है, धनावेशित कण के वेग और त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता है, धनावेशित कण के वेग एवं त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता है, धनावेशित कण के वेग एवं त्रिज्या पर निर्भर नहीं करना है। तो साबित क्या करना भाई, साबित करना है, देखो T equal to two pi M by Q B, two pi M by Q B. देखो क्या यहाँ वेग का कोई टर्म है, क्या यहाँ त्रिज्या का कोई टर्म है? नहीं। इसका मतलब वेग और त्रिज्या पर निर्भर नहीं करता। इसी बात को साबित करना है आवर्तकाल। ठीक है, नेक्स्ट class बताएंगे, आज रहने दो, है ना, आज का हाँ फिगर सर छा, ना छोड़ दो, नेक्स्ट class छाप लेगा, क्या दिक्कत, फिर तो छापेंगे ही नेक्स्ट class ना, फिर नेक्स्ट class फिर तो छापना ही पड़ेगा, ठीक है, समझाने के लिए, ठीक है।